नमस्कार दोस्तों, welcome to BYJU'S Government Exam Prep. दोस्तों आज हम लोग डेली Current Affairs में चर्चा करेंगे 22 दिसंबर 2020 के समाचार पत्रों में से, जो कि आपके आगामी परीक्षा चाहे वो SSC CHSL हो या कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल हो, इंटेलिजेंस ब्यूरो की परीक्षा हो या रेलवे की परीक्षा हो, एनटीपीसी, लगभग सभी परीक्षाओं के लिए लाभदायक सिद्ध होगा। इसके साथ साथ स्टेट सर्विसेज में भी ये आपकी मदद करेगी। तो आइए एक एक करके चर्चा करते हैं। राष्ट्रीय मामलों में आज पहली खबर है green channel status to L and T defence for novel weapon system. यानी आप देख सकते हैं इसमें नौसेना की बड़ी हथियार प्रणालियों के लिए जो एल एंड टी डिफेंस को रक्षा मंत्रालय ने ग्रीन चैनल स्टेटस का दर्जा प्रदान किया है दोस्तों। तो यह कह सकते हैं कि निजी क्षेत्र की यानी प्राइवेट कंपनियों में यानी प्राइवेट रक्षा कंपनियों में ऐसी पहली यह कंपनी होगी जिसे ग्रीन चैनल स्टेटस का दर्जा दिया गया है। दोस्तों the ministry of defence launch the green channel, यह पॉलिसी है दोस्तों, इसे 2017 में लॉन्च किया गया था मेक इन इंडिया के तहत। तो यहाँ पर आप थोड़ा सा लार्सन एंड टुब्रो के बारे में भी जान लीजिए कि लार्सन एंड टुब्रो इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, तो वह मुंबई में है। लार्सन एंड टुब्रो भारत की एक बहुराष्ट्रीय कंपनी है और इसके कार्यालय एवं कारखाने पूरे विश्व में फैले हुए हैं। इसके चार मुख्य व्यापारिक क्षेत्र हैं, वो टेक्नोलॉजी यानी प्रौद्योगिकी, अभियांत्रिकी, इंजीनियरिंग, निर्माण और उत्पादन। यह कंपनी 25 देशों में 60 से अधिक इसकी इकाइयां हैं दोस्तों, ये ध्यान रखेंगे। और 1938 में मुंबई में दो डेनिश अभियंता इंजीनियर हेनिंग होल्च लार्सन एवं सेरेन क्रिस्टियन टुब्रो द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। यहाँ पर ये लोगो देख सकते हैं लार्सन एंड टुब्रो का। तो यह काफी महत्वपूर्ण है कि इसको ग्रीन चैनल दे दिया गया है इसको। यह पहला ऐसा, और ग्रीन चैनल पॉलिसी कब शुरू हुई थी? 2017 से। तो यह दो तीन फैक्ट हैं, इसमें ध्यान रखेंगे। अब बढ़ते हैं दूसरी महत्वपूर्ण खबर, India leopard population has increased. दोस्तों भारत में तेंदुओं की संख्या बढ़ी हुई है, यानी पिछले चार सालों में देश में तेंदुओं की संख्या 2018 में 12,000 से अधिक हो गई है। यानी पहले 2014 में यह 8,000। और पर्यावरण मंत्री कौन है? प्रकाश जावड़ेकर, इनका भी नाम याद रखिएगा। तो यह तेंदुओं के, उन्होंने कहा है कि तेंदुओं के अलावा भारत में बाघ और शेरों की संख्या में भी वृद्धि हुई है, जो यह दिखाता है कि हमारा देश अपनी पारिस्थितिकी और जैव विविधता यानी इकोसिस्टम एंड बायोडाइवर्सिटी की दोनों मतलब ओर से कह सकते हैं दोनों की बहुत अच्छे से रक्षा कर रहा है हमारा भारत या हमारा यह पर्यावरण मंत्रालय। तो यह काफी महत्वपूर्ण होता है। इसी में आप देख सकते हैं कि according to the report the number of leopard in India 2018 यानी 12,852 यानी 12,800 52 लिपर्ड हमारे देश में हैं वर्तमान में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, जैसे ये भी प्रश्न पूछ सकता है कहाँ कहाँ पाए जाते हैं रिपोर्ट के मुताबिक, तो कितना है 12,852, और जिसमें सबसे अधिक कहाँ है मध्य प्रदेश में 3421। दूसरे इसके बाद कर्नाटक में 1783, फिर महाराष्ट्र में है 1619। तो इस तरह से क्षेत्रवार अगर वितरण के अनुसार देखा जाए तो मध्य भारत यानी मध्य भारत पूर्वी घाटों में तेंदुओं की संख्या सर्वाधिक है, करीब 8000 से अधिक है। तो इस क्षेत्र में आप देखिए मध्य भारत के अंतर्गत कौन-कौन आएगा, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, राजस्थान, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, झारखंड, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश। इसी तरह से दूसरा जो क्षेत्र है पश्चिमी घाट क्षेत्र, ये कौन सा कहलाएगा, ये वाला पार्ट पश्चिमी घाट क्षेत्र। तो इसमें कर्नाटक, तमिलनाडु, गोवा और केरल के क्षेत्र शामिल होते हैं, जिसमें 3387 तेंदुए, जबकि शिवालिक एवं गंगा के मैदान में इलाके में सबसे, जिसमें उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, बिहार के क्षेत्र आते हैं, इसमें 1253 तेंदुए पाए गए हैं। और चौथा क्षेत्र है पूर्वोत्तर का पहाड़ी क्षेत्र, इसमें 141 लेपर्ड पाए गए हैं। तो दोस्तों इस तरह से भी क्षेत्रवार भी पूछ सकता है या राज्यों, दोनों परिस्थितियों में अगर प्रश्न आए तो आप उत्तर गलत नहीं करेंगे। अब थोड़ा सा लिपर्ड के बारे में जान लीजिए, कभी-कभी ये आ जाता है इसका जंतु वैज्ञानिक नाम क्या है, इसका जूलॉजिकल नेम क्या है। तो दोस्तों इसका नाम है पैंथेरा पार्डुस, ध्यान रखेंगे पैंथेरा पार्डुस, पैंथेरा जीन्स का एक विडाल, यानी कह सकते हैं ये देख रहे हैं विडाल बिग कैट स्पीसीज, यानी बड़ी बिल्ली की प्रजाति है जो कहाँ पाई जाती है, अफ्रीका कॉन्टिनेंट और एशिया में पाई जाती है। यह विडाल प्रजातियां जैसे शेर, बाघ और जगुआर की तुलना में यह छोटा होता है, लेकिन तेंदुए बहुत शक्तिशाली और चतुर जीव होते हैं। तेंदुए 56 टू 60 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से, यानी बहुत एक्टिव माने जाते हैं। यह निशाचर होते हैं, रात्रि में भी यह जागते रहते हैं। तो इस तरह से यह लिपर्ड के बारे में जानकारी आपने हासिल की। अब बढ़ते हैं थर्ड जो खबर है, US company Boeing did a successful ski jump of its F A eighteen super Hornet fighter jet. दोस्तों दुनिया की सबसे बड़ी एरोस्पेस कंपनी बोइंग ने कहा है कि अमेरिकी नौसेना के साथ मिलकर कंपनी ने एफ ए सुपर हॉर्नेट लड़ाकू जेट का सफल स्की जंप किया। और यह अभ्यास किसके लिए किया गया है? भारतीय नौसेना के लिए। तो दोस्तों यह जेट भारत को अमेरिका बेचेगा। तो अमेरिकी कंपनी भारत नौसेना के लिए एडवांस लड़ाकू विमान को बेचने का प्रस्ताव किया है। यही कारण है कि उसने भारत की, यानी कह सकते हैं कि भारत में की कैसी परिस्थिति है, अमेरिका की कैसी परिस्थिति है, तो उस आधार पर अमेरिका ने भारत के लिए यह परीक्षण किया है कि भारत को जैसे वह एडवांस लड़ाकू विमान को बेच सके। दोस्तों बोइंग डिफेंस के इंडिया फाइटर सेल्स जो प्रमुख हैं अंकुर कांगलेकर ने कहा कि यह टेस्ट अमेरिका के एक नौसेना एयर स्टेशन पैटेंक्सिट पैटुसेंट नदी में किया गया। इसमें भारतीय नौसेना जो स्टोबार, इसका मतलब क्या हुआ, short take off but arrested recovery तकनीक इस्तेमाल की गई, इसके तहत इसका परीक्षण किया गया। उनके मुताबिक ये इसकी जंप का पहला टेस्ट था, जिससे पता चलता है कि F A eighteen super hornet लड़ाकू जेट भारतीय नौसेना विमान वाहक युद्धपोतों से ऑपरेट कर सकता है। तो इसलिए अमेरिका ने यह टेस्ट किया है कि भविष्य में हम इसे भारत को दे सकेंगे। तो बोइंग अमेरिका नौसेना के लिए भी लड़ाकू विमान बनाती है, लेकिन अमेरिकी विमान वाहक युद्धपोत कैटापुल्ट तकनीक, जैसे वहां हमारे यहाँ स्टोबार, यहाँ कैटापुल्ट तकनीक का इस्तेमाल करते हैं। इसलिए बोइंग ने अब भारतीय नौसेना के इसकी जंप की जो टेक्नोलॉजी है उसके जरिए F A eighteen super hornet लड़ाकू जेट का टेस्ट किया। और यह टेस्ट किसी एयरक्राफ्ट कैरियर पर नहीं बल्कि जमीन पर इसकी जंप प्लेटफॉर्म बनाकर किया गया। दोस्तों ये ध्यान रखेंगे। और अमेरिकी कंपनी का दावा है कि सुपर हार्नेट भारत की युद्धक क्षमता को और बढ़ाएगा। जैसा कि हम आपको बता ही रहे हैं कि अगल-बगल पड़ोसी देश खासकर चीन वर्तमान में करीब आठ महीने से समस्याग्रस्त चल रहा है। पूर्वी लद्दाख क्षेत्र में उसने यह समस्याएं पैदा कर दी हैं कोरोना नामक इस महामारी में, और इधर पाकिस्तान रोज लगभग कोशिश करता ही है। तो ऐसे में अपनी रक्षा पंक्ति को मजबूत करते हुए हमारे लिए यह काफी हमारी युद्धक क्षमता को बढ़ाने का काम करेगा, ऐसा अमेरिकी कंपनी ने दावा किया है। साथ ही यह बेहद ही मुनासिब दामों में हमें उपलब्ध होगा। तो company buy India for India के तहत भी इस प्रोग्राम को आगे बढ़ा सकती है। दोस्तों F A eighteen super hornet लड़ाकू जेट लाइफ साइकिल करीब दस हजार घंटे उड़ान की है, जिससे यह लंबे समय तक भारतीय नौसेना को अपनी सेवाएं दे सकेगा और समय पड़ने पर यानी जरूरत पड़ने पर इसे अपग्रेड भी किया जा सकता है। यह इसकी खासियत है दोस्तों। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि भारतीय नौसेना अभी अगर बात किया जाए वर्तमान में तो अपने एयरक्राफ्ट कैरियर में I N S Vikramaditya के लिए रूसी लड़ाकू विमान मिग 29 का इसके इस्तेमाल कर रही है। दोस्तों अभी कुछ दिन पहले आपने देखा था क्षतिग्रस्त भी हो गया था। तो भारतीय नौसेना का एक स्वदेशी विमान वाहक युद्धपोत विक्रांत कोची शिपयार्ड में जल्द बनकर तैयार होने वाला है और इसे 2022 में नौसेना में शामिल किए जाने की संभावना है दोस्तों। और भारतीय नौसेना ने 2018 में ही अपने कैरियरों के लिए 57 मल्टी रोल लड़ाकू विमानों की खरीद प्रक्रिया शुरू की थी। जो रेस में देश हैं वो कौन-कौन से हैं, एक तो यही है राफेल का देख रहे हैं कि आ ही रहा है, तो याद रखना राफेल कहाँ का है, फ्रांस का है। इसी तरह सुपर हॉर्नेट बोइंग कंपनी का है, अमेरिका का। मिग 29 के कहाँ का है, रूस का है। एफ थर्टी फाइव बी या F thirty six Lockheed Martin, ये भी अमेरिकी कंपनी है। ग्रिपेन ये कहाँ का है, स्वीडन। तो ये सब रेस में है भारत में व्यापार करने के लिए, यानी भारत में और लोगों से समझौते भी किए गए हैं। राफेल हमारे यहाँ देश में आ ही गया है, मिग 29 काम कर ही रहा है, साथ साथ और भी नए विमान लेने के लिए भारत इन लोगों से, इन देशों से संपर्क में है। अब बढ़ते हैं अंतर्राष्ट्रीय मामलों में दोस्तों, आज महत्वपूर्ण है, एक तरह से कह सकते हैं कि नया वर्ष आने वाला है, 2020 तो ऐसे ही चला गया, लेकिन आगे का भी स्थिति कुछ और खराब होती दिख रही है। दोस्तों, ब्रिटेन में कोरोना वायरस का नया स्ट्रेन मिला है, जिसके बाद वैज्ञानिकों और पूरी दुनिया में हलचल हो गई है। खौफ से लोग हड़कंप मच चुका है। ब्रिटेन ने अपने यहाँ अभी तक का सबसे सख्त लॉकडाउन कर दिया है। दोस्तों, ऐसा माना जा रहा है कि ये 70 प्रतिशत तक, यानी एक व्यक्ति सत, कह सकते हैं कि 70 प्रतिशत तक संक्रमित कर सकता है। तो इस तरह से इसके मद्देनजर ब्रिटेन में सबसे सख्त लॉकडाउन किया गया है। ब्रिटेन के स्वास्थ्य मंत्री मैट हैनकॉक ने चेतावनी दी है कि लंदन महीनों तक लॉकडाउन के अधीन रह सकता है, क्योंकि टीकाकरण शुरू होने तक कोरोना वायरस के अत्यधिक संक्रामक होने के कारण इसे काबू में रख पाना बहुत मुश्किल हो रहा है और इस नए स्ट्रेन की वजह से टीकाकरण में भी समस्या आ रही है दोस्तों। तो इस तरह से मैट हॉक ने कहा है कि टीयर फोर इलाकों में इस तरह से कह सकते हैं व्यवहार करना चाहिए कि उनके पास वायरस हो सकता है, इसमें हर व्यक्ति की जिम्मेदारी होनी चाहिए और एकमात्र यही तरीका है कि इसमें हम इस, हम इसे नियंत्रण में रख सकते हैं। स्थिति बहुत गंभीर है और वायरस के नए प्रकार ने इसे और अधिक कठिन बना दिया है। तो टीयर फोर सबसे कड़ा प्रतिबंध है जिसे ब्रिटेन के कुछ इलाकों में लगाने का ऐलान किया गया है। कुछ ही समय बाद ब्रिटेन, ब्रिटिश राजधानी दक्षिण पूर्व इंग्लैंड के कुछ हिस्सों में टीयर फोर के प्रतिबंध लागू भी हो गए। नए प्रतिबंध 30 दिसंबर तक लागू रहेंगे दोस्तों। तो इस तरह से तो इस तरह से यह काफी महत्वपूर्ण है, ध्यान रखेंगे। भारत भी 31 दिसंबर तक ब्रिटेन से सारी उड़ानें रद्द कर दिया है। इसी तरह से साउथ अफ्रीका में भी स्ट्रेन देखा गया। इसी तरह से ऑस्ट्रेलिया में, यूरोप में हड़कंप मच ही गया है। इस तरह से सऊदी अरब ने भी बैन कर दिया है, यूरोपीय फ्लाइट सब पर रोक लगा दी गई है कि ऐसा ना हो कि यह वायरस तेजी से वृद्धि कर जाए, क्योंकि यह, यह कह सकते हैं कोरोना से तीव्र वेग से, यानी इस कोरोना से 60 से 70 प्रतिशत अधिक संक्रमित होने के चांसेस इसमें हैं। हालाँकि हम वैज्ञानिकों का और डॉक्टरों का यह कहना है कि अभी इसके बहुत ज़्यादा नुकसानदेह स्थिति नहीं है इसकी, तो अभी चर्चा चल रही है। अब देखते हैं आगे क्या होता है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट खबर में, seven agreement reach between India and Vietnam. दोस्तों, आप यहां पर चित्र देख सकते हैं, भारत के प्रधानमंत्री हैं और ये वियतनाम के प्रधानमंत्री हैं। दोनों के बीच शिखर सम्मेलन, वर्चुअल शिखर सम्मेलन, वर्चुअल समिट चल रही है। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कोरोना नामक महामारी की वजह से सब कुछ वर्चुअल हो गया है। तो भारत और वियतनाम के बीच रक्षा, पेट्रो रसायन और न्यूक्लियर ऊर्जा समेत कई दूसरे क्षेत्रों में सात अहम समझौतों पर, कभी-कभी सीधा प्रश्न आ जाता है कितने समझौते हुए, मतलब कितनों पर, कितनों पर समझौते, यानी दोनों देश के बीच कितने मुद्दों पर समझौते हुए, इस तरह से प्रश्न बन जाता है। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और वियतनाम के प्रधानमंत्री कौन है? नियोन सुआन फुक हैं। इनके बीच शिखर सम्मेलन में रक्षा क्षेत्र में मदद करने और साउथ चाइना सी की मौजूदा स्थिति पर काफी विस्तार से चर्चा, हालाँकि इसमें चीन का नाम नहीं लिया गया, लेकिन दोनों देशों ने चीन के इस वर्तमान रवैये को देख करके काफी कड़ी नाराजगी जताई है। क्योंकि इस तरह से कोरोना नामक इस महामारी में पूरा विश्व, पूरे विश्व की अर्थव्यवस्था तहस नहस हो चुकी है। ऐसे में चीन लगातार अपने पड़ोसियों को तंग कर रहा है। तो ऐसे में वियतनाम ने भी यह कड़ी आलोचना की है, लेकिन नाम नहीं लिया गया है। उन्होंने साउथ चाइना सी के बारे में चर्चा की। भविष्य में इंडो पैसिफिक कह सकते हैं, हिंद और प्रशांत महासागर की सुरक्षा हेतु वियतनाम भी भारत के साथ आगे बढ़ेगा। इस समझौते में बहुत सारी बातें हुई हैं। साथ साथ मदद, भारत की मदद से तैयार सात विकास परियोजनाएं वियतनाम की जनता को समर्पित की गई। तो इस तरह से भारत और वियतनाम के बीच रिश्तों में काफी प्रगाढ़ता आई है। शिखर सम्मेलन की शुरुआत में ही हमारे प्रधानमंत्री ने वियतनाम को भारत की लुक ईस्ट यानी कह सकते हैं एक्ट ईस्ट नीति की एक अहम कड़ी बताया और कहा कि भारत अपने इस मित्र देश की तरफ लंबे समय के लिए रणनीतिक साझेदार के तौर पर देख रहा है और यह दोस्ती हम आगे तक ले जाएंगे और हम दोनों देश हिंद प्रशांत क्षेत्र में अमन, शांति और स्थायित्व के समर्थक हैं और हमारी साझेदारी से इस क्षेत्र में शांति स्थापित करने में अहम साबित होगी। दोस्तों, भारत और वियतनाम चीन के आक्रामक रवैये से परेशान है, जैसा कि मैंने आपको बताया, और चीन ने भारत के पूर्वी लद्दाख क्षेत्र में अतिक्रमण कर रखा है, आपको बताया ही, जबकि वियतनाम के साउथ चाइना सी में चीन का रुख लगातार सख्त होता जा रहा है। ऐसे में जो साउथ चाइना सी के इर्द गिर्द बसे देश हैं वह काफी नाराजगी व्यक्त कर रहे हैं चीन से। दोस्तों, तो इस तरह से आप देख सकते हैं दोनों देशों के प्रधानमंत्रियों की तरफ से वर्ष 2021-23 के लिए जो घोषणा पत्र जारी किया गया है संयुक्त, इसमें शांति, संपन्नता और जनता को केंद्र में रखा गया है। भारत ने वियतनाम की सांस्कृतिक विरासत यानी कल्चरल हेरिटेज को भी बचाने में भारी मदद करने का ऐलान किया है। रक्षा क्षेत्र में सहयोग को लेकर भी बातचीत चल रही है। तो इस तरह से भविष्य में रक्षा सेक्टर में सहयोग दोनों देशों के बीच रिश्ते की एक अहम कड़ी होगी। दोस्तों, और थोड़ा सा वियतनाम के बारे में जान लीजिए। यह आसियान देशों का एक संगठन, आसियान समझते हैं, association of South East Asia nation, association of South East Asia nation, इसे आसियान कहते हैं दोस्तों। तो आसियान के 10 देशों में से एक प्रमुख ये भी है वियतनाम। आप देख सकते हैं ये साउथ चाइना सी है, यह तट पर वियतनाम, इसकी कैपिटल हनोई है दोस्तों। इसकी, इसका जो सबसे बड़ा शहर है हो ची मिन सिटी है। दोस्तों ये देख रहे हैं ना, लाल नदी वियतनाम में बहती है, मेकांग नदी भी इसको स्पर्श करती है। हो ची मिन सिटी यहीं पर आकर के जब गिरती है, मेकांग डेल्टा देख रहे हैं बनाती है। तो इस तरह से वियतनाम के उत्तर में चीन आप देख सकते हैं है ही, जैसे हमारे भारत के उत्तर पूर्व में चीन पूरा मुंबई खड़ा रहता है, इसी तरह से यहां पर भी वही कंडीशन बन रही है। इसके, इसके पूरब में आप देख सकते हैं लाओस है जो कि लैंड लॉक्ड कंट्री है, इसकी कैपिटल है वियनतेन। दोस्तों यहीं पर थाईलैंड है जिसकी कैपिटल क्या है? बैंकॉक है, which is situated on the bank of Chao Phraya river. और म्यांमार भी है, यहीं पर देख सकते हैं, मैपिंग कर रहे हैं तो ये देख सकते हैं। तो म्यांमार की कैपिटल है न्यापीटाओ दोस्तों, और ये कंबोडिया है, इसकी कैपिटल नाम पेन है। तो यह इस तरह से इसके इर्द गिर्द पड़ोसी देश हैं और साउथ चाइना सी का काफी हिस्सा। दोस्तों यहाँ बौद्ध धर्म प्रमुख धर्म है, करीब जनसंख्या का 85% हिस्सा बौद्ध लोग हैं। और दोस्तों जापान और चीन के बाद सबसे ज्यादा बौद्ध दुनिया में तीसरा सबसे बड़ा देश है और इसकी राजधानी मैंने बताया ही हनोई है और यहाँ की मुद्रा जो है वो डोंग है, ठीक है, ध्यान रखेंगे डी ओ एन जी। अब बढ़ते हैं विभिन्न राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय व्यक्तित्व में। आज हम बात करेंगे विनीत अग्रवाल, एसोचेम के न्यू चेयरमैन। और साथ साथ देखिए दो पिक्चर इसमें दिख रहा है, यह जो है सुमन सिन्हा जी हैं और ये विनीत अग्रवाल जी हैं। तो इसमें आप देख सकते हैं कि transport corporation of India limited के प्रबंध निदेशक विनीत अग्रवाल ने उद्योग मंडल एसोचेम के नए अध्यक्ष के रूप में पदभार संभाल लिया है। ये फैक्ट है, इसे ध्यान रखेंगे। दोस्तों यहाँ पर एक आप लोगों की परीक्षाओं में अक्सर आ जाता है एसोचेम का फुल फॉर्म क्या है। तो दोस्तों A double S O C H A M, ASSOCHAM के जो, जो फुल फॉर्म है Associated Chambers of Commerce and Industry of India. ध्यान रखेंगे, ने कहा है कि उन्होंने हीरानंदानी ग्रुप ऑफ कंपनीज के सह संस्थापक और प्रबंध निदेशक निरंजन हीरानंदानी का स्थान लिया है। अग्रवाल ने अमेरिका के कार्नेगी मेलॉन विश्वविद्यालय से स्नातक की डिग्री हासिल की है। और इसी में दूसरे प्रसिद्ध उद्योगपति श्री सुमंत सिन्हा रे-, रेवन पावर के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक सीएमडी भारत की प्रमुख स्वच्छ ऊर्जा कंपनी और एसोचेम के नए वरिष्ठ उपाध्यक्ष बनाए गए हैं। तो ये फैक्ट है, ध्यान रखेंगे। और एसोचेम क्या है? तो दोस्तों भारतीय वाणिज्य एवं उद्योग मंडल, the associated chamber of commerce and industry या एसोचेम भारत के वाणिज्य संघों की यह प्रतिनिधि संस्था है। दोस्तों इसकी स्थापना 1920 में हुई थी। इस समय भारत की 1 लाख से अधिक कंपनियां इसकी मेंबर्स हैं। एसोचेम भारत की वाणिज्य एवं व्यापार के हितों की रक्षा के लिए काम करता है। एसोचेम हमें भारत के बुनियादी ढांचे की जानकारी देता है, यानी it, it provide us with information on the infrastructure of India. अब बढ़ते हैं Motilal Vora, died at age of 93। दोस्तों काफी वयोवृद्ध कांग्रेस के कह सकते हैं वयोवृद्ध नेता थे। इनका देहांत कल के ही दिन हुआ है, 93 वर्ष के थे। एक दिन पहले इनका जन्मदिन मनाया गया था। दोस्तों यह मूल रूप से मोहन नगर दुर्ग के मूल निवासी थे, लेकिन इनका जन्म 20 दिसंबर 1928 को राजस्थान के नागौर जिले में, नागौर कहाँ है? राजस्थान। दोस्तों याद हो तो 2 अक्टूबर 1959 को ध्यान रखेंगे, 59 को पंचायती राज व्यवस्था नागर-, नागौर जिले से ही शुरू हुई थी। नागौर का परबतसर का मेला बहुत प्रसिद्ध है, राजस्थान स्पेशल में आ जाता है, इसे भी ध्यान रखेंगे दोस्तों। तो इस तरह से यह पत्रकारिता के क्षेत्र में कार्य करते हुए 1968 में सर्वप्रथम राजनीति में प्रवेश किया और दुर्ग नगर से वह पार्षद हुए। इसके बाद 1972, 73, 80 में विधानसभा सदस्य चुने गए और फिर 1980 में अर्जुन सिंह मंत्रिमंडल में उच्च शिक्षा विभाग में जिम्मेदारी संभाली। और दोस्तों यह मध्य प्रदेश के दो बार मुख्यमंत्री रहे हैं, 1985, से 88 तक मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री, फिर 88 में केंद्र के स्वास्थ्य परिवार कल्याण मंत्रालय और नागरिक उड्डयन मंत्रालय का भी कार्यभार संभाला और 1988 में मोतीलाल वोरा राज्यसभा के लिए चुने गए। फिर 89 दिसंबर, देख रहे हैं जनवरी 89 से दिसंबर 89 तक दूसरी बार मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे। और इसके साथ साथ दोस्तों 26 मई 1993 से 1996 तक उत्तर प्रदेश के राज्यपाल भी रहे हैं और यह भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कोषाध्यक्ष भी रहे हैं दोस्तों। यह इंदिरा गांधी के भी समय में रहे हैं, राजीव गांधी के भी समय में रहे हैं और इस तरह से कांग्रेस का जो कार्यकाल फिर बाद में 2000 और प्रधानमंत्री पीवी नरसिम्हा राव के भी काफ़ी निकट थे। तो इस तरह से इनका काफ़ी बड़ा कैरियर रहा है और काफ़ी पुराने कांग्रेसी नेता रहे हैं। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट पुस्तकें और पुरस्कारों में दोस्तों आज हम बात करेंगे हमारे देश के प्रधानमंत्री को अमेरिका का सर्वोच्च सम्मान मिला है। संयुक्त राष्ट्र अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप, जो कि हमारे देश के बहुत ही अच्छे, हमारे देश के प्रधानमंत्री के वो अच्छे मित्र भी हैं। तो इस तरह से भारत और अमेरिका की रणनीतिक साझेदारी को बढ़ाने में उनके नेतृत्व के लिए अमेरिका के एक शीर्ष सम्मान लीजन ऑफ मेरिट से उनको नवाजा गया है। वहां के हमारे देश से जो वहां पर राजदूत हैं तरनजीत सिंह संधू ने प्रधानमंत्री की ओर से इस पदक को स्वीकार किया है। इससे पहले ट्रंप ने ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री स्कॉट मॉरिसन, जापान के पूर्व प्रधानमंत्री शिंजो अबे को भी, याद रखेंगे शिंजो अबे को भी लीजन ऑफ मेरिट से सम्मानित किया जा चुका है। दोस्तों अब लीजन ऑफ मेरिट क्या है, तो 20 जुलाई 1942 को इसकी स्थापना हुई थी, इसकी शुरुआत दी गई, इस शुरुआत यहाँ कह सकते हैं इसी वर्ष से दिया जाने लगा। यह अमेरिकी सेना, विदेशी सैन्य सदस्यों और राजनीतिक हस्तियों को दिया जाता है जिन्होंने उत्कृष्ट सेवाओं और उपलब्धियों के प्रदर्शन में असाधारण और सराहनीय कार्य किया है और यह सर्वोच्च सैन्य पदक में से एक है। लीजन ऑफ मेरिट मेडल एक फाइव रेज वाला सफेद क्रॉस है जिसमें लाल रंग से धारित है। इसमें तेरह सफेद सितारों वाले नीले केंद्र के साथ एक हरे रंग की पुष्प आकृति भी है दोस्तों। और थोड़ा सा यहाँ पर जान लीजिए कि हमारे देश के प्रधानमंत्री को अभी तक कहाँ किस किन देशों ने सर्वोच्च अवार्ड दिया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे नवीनतम क्या है, अमेरिका ने दिया। इससे पहले 2016 में सऊदी अरब ने order of Abdul Aziz of Saud यानी state of Ghazi Amir Amanullah Khan award 2016। इसी तरह से grand collar of the state of Palestine award 2018। इसी तरह से यूनाइटेड अरब अमीरात द्वारा 2019 में ऑर्डर ऑफ जायद अवार्ड। इसी तरह से रूस द्वारा 2019 में order of Saint Andrews award. इसी तरह से मालदीव द्वारा 2019 में order of the distinguished rule of Nishan Izzuddin award से भी सम्मानित किया गया है। अब बढ़ते हैं खेल समाचारों में, बहुत ही महत्वपूर्ण है पीवी सिंधु और Saina Nehwal to enter the field for the first time after the outbreak of corona virus. यानी दोस्तों कोरोना वायरस नामक महामारी के बाद से पहली बार यह दोनों बैडमिंटन खिलाड़ी यानी बैडमिंटन एसोसिएशन ऑफ इंडिया ने थाईलैंड और H S B C B W.
F world tour final के लिए आठ सदस्यीय टीम का चुनाव किया है। इसमें पीवी सिंधु और साइना नेहवाल को भी शामिल किया गया है। दोस्तों, यह ध्यान रखेंगे कि इसमें आठ सदस्यीय में कौन-कौन है, तो बैडमिंटन एसोसिएशन ऑफ इंडिया ने ओलंपिक की तैयारियों को एक नया आयाम देने के लिए पीवी सिंधु, साइना नेहवाल, बी साई प्रणीत, किदाम्बी श्रीकांत, सत विकास साईराज, रैंकी रेड्डी, चिराग शेट्टी, अश्विन पोनप्पा और एन सिक्की रेड्डी को टीम में जगह दिया है, इनको इनका चयन किया है। और दोस्तों ध्यान रखेंगे नेक्स्ट ईयर तीन महत्वपूर्ण यानी अगले साल 12 से 17 जनवरी तक योनेक्स थाईलैंड ओपन अभियान की शुरुआत होगी और बीएआई की चयनित टीम योनेक्स थाईलैंड ओपन के बाद 19 से 24 जनवरी तक टोयोटा थाईलैंड ओपन, फिर 27 से 31 जनवरी के बीच प्रतिष्ठित H S B C B W F world tour final में भी भारतीय टीम हिस्सा लेगी। अब बढ़ते हैं महत्वपूर्ण दिवस में। दोस्तों आज बहुत ही महत्वपूर्ण है, आज राष्ट्रीय गणित दिवस है, 22 दिसंबर को मनाया जाता है हर साल। भारत के महान गणितज्ञ, यहाँ पर चित्र देख रहे होंगे, रामानुजन के जन्मदिन पर गणित दिवस मनाया जाता है दोस्तों। तो इन्होंने गणित के क्षेत्र में अपना बहुमूल्य योगदान दिया है। साल 2012 में प्रधान, तत्कालीन उस समय 2012 में कौन था प्रधानमंत्री? डॉक्टर मनमोहन सिंह हुआ करते थे। तो 22 दिसंबर को रामानुजन की एक सौ पच्चीसवीं वन ट्वेंटी फिफ्थ जयंती पर श्रद्धांजलि अर्पित की, तभी से इस दिन को गणित दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की। अब पूरे देश में हर साल 22 दिसंबर को राष्ट्रीय गणित दिवस मनाया जाता है, नेशनल मैथमेटिक्स डे मनाया जाता है दोस्तों। तो इस तरह से भारतीय गणितज्ञ श्रीनिवास अयंगर रामानुजन का जन्म 22 दिसंबर 1887 को हुआ था। वह कोयम्बटूर के ईरोड गांव के एक ब्राह्मण परिवार में हुआ था। दोस्तों रामानुजन के पिता का नाम श्रीनिवास अयंगर था। रामानुजन को आधुनिक काल के देश दुनिया के महान गणितज्ञों में से जाना जाता था दोस्तों, और उन्होंने अपने जीवन काल में गणित के विश्लेषण एवं संख्या पद्धति के क्षेत्र में बहुत काफी योगदान दिया था दोस्तों। मात्र 12 वर्ष की उम्र में रामानुजन ने त्रिकोणमिति में महारत पाली थी और खुद से बिना किसी की सहायता से कई प्रमेय यानी थ्योरम्स को उन्होंने डेवलप किया था। रामानुजन की आरंभिक शिक्षा कुंभकोणम, ये तमिलनाडु में है दोस्तों, प्राथमिक स्कूल में हुई थी। 1898 में उन्होंने टाउन हॉल हाई स्कूल में दाखिल लिया था। उन्होंने मद्रास यूनिवर्सिटी की भी में भी अध्ययन किया था और 1911 में इंडियन मैथमेटिकल सोसाइटी के जर्नल में 17 पन्नों का एक पेपर पब्लिश हुआ था, बर्नौली नंबरों पर आधारित था दोस्तों। और इसी तरह से कह सकते हैं कि 1912 में फिर यह मद्रास पोर्ट ट्रस्ट के बतौर क्लर्क नौकरी करना शुरू कर दिया था, जहां उनके गणित के कौशल के मुरीद हुए एक अंग्रेज सहकर्मी ने रामानुजन को ट्रिनिटी कॉलेज कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय के प्रोफेसर जी एच हार्डी के पास गणित पढ़ने के लिए भेजा दोस्तों। और प्रथम विश्व युद्ध की शुरुआत के कुछ माह पहले ही रामानुजन को ट्रिनिटी कॉलेज में दाखिला हो गया था। हार्डी ने रामानुजन को पहले मद्रास यूनिवर्सिटी में और फिर कैम्ब्रिज में स्कॉलरशिप दिलाने में मदद भी की थी। तो यह काफी महत्वपूर्ण व्यक्तित्व रहे हैं दोस्तों। अब बढ़ते हैं let us talk about some important fact में। आज हम बात करेंगे भारत के प्रमुख लोक नृत्यों की, जो राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में किया जाता है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं केरल में कथकली, पंजाब में भांगड़ा, गिद्दा, राजस्थान में घूमर, कालबेलिया नृत्य भी होता है, असम में बीहू होता है, अरुणाचल प्रदेश का मुखौटा नृत्य ये कई बार परीक्षाओं में आया है दोस्तों, याद रखिएगा। इसी तरह से गुजरात में गरबा, डांडिया और झारखंड में छऊ नृत्य होता है दोस्तों। इसी तरह से उत्तराखंड का गढ़वाली नृत्य, आंध्र प्रदेश का कुचिपुड़ी और छत्तीसगढ़ का गाड़ी और हिमाचल का धमाल तो गोवा की मंडी, पश्चिम बंगाल की काठी तो मेघालय की लावणी, याद रखेंगे दोस्तों। और नागालैंड का चोंग और उड़ीसा का ओडिसी, कर्नाटक का यक्षगान और जम्मू कश्मीर में रऊफ और तमिलनाडु में भरतनाट्यम और उत्तर प्रदेश में रासलीला, नौटंकी भी यहाँ होता है, याद रखेंगे दोस्तों। तो इसी तरह से थोड़ा-थोड़ा करके कराएंगे, इतना इतना याद करते चलिए, आपके आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही लाभदायक सिद्ध होगा। अब बढ़ते हैं दोस्तों आप लोगों के सेक्शन में। आज उत्तर देने वालों में शुभश्री साहू, अश्विन प्रभा, सूरज उपाध्याय, गोपाल कृष्ण बेहरा और संजय नेगी, अंजलि कुमारी, विश्वजीत कुशवाहा, अभिषेक अचवाले, विक्की, मोहम्मद शोएब आलम, ज्ञान रंजन साहू, भक्त, नीलम सिंह, सरबर्था बनर्जी और सोमेंदु। और काफी लोगों ने कमेंट भी किया है। इस तरह से आप लोग ज्यादा से ज्यादा उत्तर देने का प्रयास करें। बहुत ही अच्छा उत्तर आप लोग दे रहे हैं। आज हम पहला प्रश्न आप लोगों के सामने, ग्रीन चैनल स्टेटस हासिल करने वाली निजी क्षेत्र की पहली रक्षा कंपनी कौन है? दोस्तों Larsen and Toubro, Tata group, Bharat Forge या Bharat advance defence system. Next है, रिपोर्ट 2018 के मुताबिक भारत में तेंदुओं की सर्वाधिक संख्या किस राज्य में है? According to the report of 2018, which state has the highest number of leopards in India? Gujarat, Madhya Pradesh, Uttarakhand या महाराष्ट्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, F A eighteen super hornet fighter jet belongs to which country? यानी यह किस देश का है जिसे भारत देने की पेशकश चल रही है, भारत में देने की? तो इजराइल का है, अमेरिका का है, फ्रांस का है या रशिया का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which country has the new strain of corona virus first been found? यानी सर्वप्रथम कोरोना वायरस का नया स्ट्रेन किस देश में मिला है? ब्रिटेन, अमेरिका, साउथ अफ्रीका, रूस। दोस्तों यहां पर लॉकडाउन बहुत ही कड़ा लॉकडाउन किया गया है, यह ध्यान रखेंगे। अगला है fifth, with which country has India signed seven important agreement including defense, petrochemicals and nuclear energy. Bharat ने किस देश के साथ रक्षा, पेट्रो रसायन और न्यूक्लियर ऊर्जा समेत सात अहम समझौतों पर हस्ताक्षर किया है? इंडोनेशिया, वियतनाम, थाईलैंड या म्यांमार।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एसोचेम के नए अध्यक्ष कौन हैं? सुमंत सिन्हा, विनीत अग्रवाल, संजय नायर या गौरव त्रेहान? नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमेरिका की शीर्ष सम्मान लीजन ऑफ मेरिट से किसे सम्मानित किया गया है? Vladimir Putin, Narendra Modi, Boris Johnson या इमरान खान को? नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय गणित दिवस कब मनाया जाता है? 20 दिसंबर, 21 दिसंबर या 22 दिसंबर या 23 दिसंबर? नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीवी सिंधु और साइना नेहवाल किस खेल से संबंधित हैं दोस्तों? टेनिस से हैं, बैडमिंटन, टेबल टेनिस या शतरंज से? नेक्स्ट क्वेश्चन है, यक्षगान लोक नृत्य किस राज्य का है? यानी Yakshagana folk dance is from which state? Andhra Pradesh, Karnataka, Kerala and Tamil Nadu. तो इन दसों प्रश्न का उत्तर आपको तुरंत देना है। और दोस्तों लगातार आप लोग उत्तर दे रहे हैं, ये बहुत ही अच्छी बात है। और आज का वीडियो अगर अच्छा लगे तो प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you दोस्तों।